बिहार सरकार के जातीय जनगणना के आंकड़े आते ही बनारस वाला इश्क फेम और बिहार के चर्चित लेखक प्रभात बांधुली की त्वरित प्रतिक्रिया सामने आई है। प्रतिक्रिया के लिए औरंगाबाद के रहने वाले इस लेखक ने कविता का सहारा लिया है। काव्य की शैली में लेखक ने व्यंग्यात्मक प्रतिक्रिया दी। प्रतिक्रिया के पहले उन्होंने भूमिका भी बांधी है। भूमिका में लेखक ने कहा कि जब जातीय गणना की बात आई थी तो मैंने कहा था कि दशरथ मांझी के इस राज्य में जाति कोड की जरूरत नहीं, प्रेम के कोड की जरूरत है, मोहब्बत की जरूरत है, आपसी भाईचारे और प्रेम की जरूरत है और भव्य बिहार बनाने की जरूरत है।
जब जातीय जनगणना की बात आई थी तो मैंने कहा था कि दशरथ मांझी के इस राज्य में जात के कोड की नहीं, प्रेम के कोड की जरूरत है, मोहब्बत की जरूरत है और आपसी भाईचारे प्रेम की जरूरत है और एक भव्य बिहार बनाने की जरूरत है। खैर, सरकार का अपना दलील है और जातीय आंकड़ा, जातीय जनगणना आंकड़ा आज हम सभी के सामने आ चुका है। तो ऐसी स्थिति में जो मैं समझ पा रहा हूं कि इस आंकड़ा से, इस आंकड़े के आ जाने से हमारा और आपका क्या बदलेगा। राजा को सब कुछ मिलेगा। मेरी एक कविता है, उसका दो लाइन है कि नेताजी का बेटा लंदन पढ़ रहा है, लाठी लेके सुनवाई हाँ लंठ बन रहा है। तो आम जो जनता है उसको क्या मिलता है?
बिहार राज्य वार्ड सदस्य महासंघ के आह्वान पर मंगलवार को जिले भर के वार्ड सदस्यों ने भभुआ में आक्रोश मार्च निकाला। यह आक्रोश भभुआ शहर के मुख्य मार्गों का भ्रमण करते हुए वार्ड सदस्यों ने सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी करते अपने हक और अधिकार की मांग की। आक्रोश मार्च का नेतृत्व जिलाध्यक्ष राजू पासवान ने किया। अपनी चौदह सूत्री मांगों को लेकर कहा कि सरकार हम लोगों की चौदह सूत्री मांग पूरा नहीं करती है तो इसका खामियाजा आने वाले लोकसभा और विधानसभा के चुनाव में सरकार को चुकाना पड़ेगा।
आज हम लोग का राज्यव्यापी धरना प्रदर्शन एवं आक्रोश मार्च है। बिहार के सभी जिला मुख्यालयों पर आज प्रदेश के द्वारा आह्वान किया गया था कि नौ सितंबर से लेकर तीन अक्टूबर तक बिहार के सभी जिला मुख्यालय पर आज तीन अक्टूबर को एक दिवसीय धरना प्रदर्शन किया गया है, जिसके समर्थन में हम लोग अपनी मांगों के समर्थन में लेकर के आज हम लोग कैमूर जिला मुख्यालय पर आक्रोश मार्च के माध्यम से आज हम लोग अपना शक्ति प्रशिक्षण दिखाए हैं सरकार के कि अगर होश में आ जाओ, वित्तीय अधिकार वार्ड सदस्य को नहीं दिया गया तो आपको अभी गद्दी छोड़ना पड़ेगा। नीतीश सरकार दो हजार चौबीस दो हजार चौबीस दूर नहीं है, दो हजार चौबीस पच्चीस दूर नहीं है, बहुत नजदीक है, आगे है। अब वार्ड सदस्य अपना हक और अधिकार के लिए आपको दिखाएगा कि अगर वार्ड सदस्य को वित्तीय पावर नहीं दिया जाता है तो आपको चौबीस और पच्चीस में दिखाना पड़ेगा लोकसभा दो हजार चौबीस।
जहानाबाद में प्राकलन समिति की बैठक में शामिल होने पहुंचे आर जे डी के मुख्य प्रवक्ता भाई वीरेंद्र ने बी जे पी पर जोरदार हमला बोला। बी जे पी नेताओं पर भाई वीरेंद्र ने कहा कि राहुल गांधी से डरे सहमे लोग इस तरह की बयानबाजी कर रहे हैं। भाई वीरेंद्र ने राहुल गांधी पर दिए गए बयान का भी पलटवार किया। भाई वीरेंद्र ने कहा कि आने वाले चुनाव में बी जे पी की विदाई होने वाली है और इसी बात के डर से बी जे पी परेशान है। वहीं जातीय गणना को सही ठहराते हुए उन्होंने कहा कि बिहार देश का पहला राज्य है जहां जातीय गणना कराई गई है और अब सरकार जिसकी जितनी आबादी है उसे उस हिसाब से उनकी हिस्सेदारी देने का काम करेगी।
सवाल है, राहुल गांधी से डरे सहमे लोग हैं और गिरिराज सिंह उस पार्टी से आते हैं जिनका सुपरा साफ होने वाला है। तो हमको लगता है कि इन लोगों का मानसिक संतुलन खोते जा रहे हैं। बिहार में जितना ये मानसिक आरोग्यशाला है, मैं चाहूंगा सरकार से इसको खाली करा के रखें उन लोगों को रखने के लिए जो बी जे पी वाले दिवालिया होते जा रहे हैं और मानसिक रोग से ग्रसित होते जा रहे हैं। इस तरह का बयान देने से क्या फायदा, हमको नहीं समझ में आता है। उनको तो पता चल गया होगा कि हम कहाँ हैं, कहाँ खड़े हैं, ये सब उनको मालूम है। गिरिराज सिंह अपनी टिकट और सीट बचाने के लिए सब बयान विवादित देते रहते हैं।
भागलपुर का जिला परिवहन विभाग भगवान भरोसे चल रहा है। अगर बिजली कट जाती है तो यहाँ के सारे काम ठप हो जाते हैं। तस्वीरों में साफ तौर पर देख सकते हैं कि जिला परिवहन विभाग के सभी दफ्तर में बिजली कटते ही घना अंधेरा छा जाता है और काम ठप हो जाता है। इसको लेकर लोग घंटों परेशान रहते हैं। लोगों ने इसकी जानकारी जिला अधिकारी को आवेदन लिखकर दी है।
हाँ, क्या इसका कुछ सुविधा नहीं हुआ?
जिला परिवहन विभाग के रवैये से परेशान लोगों ने कहा है कि लर्निंग लाइसेंस के लिए हम लोगों को घंटों इंतजार करना पड़ता है। अब सवाल ये उठता है कि क्या जिला परिवहन विभाग भगवान भरोसे चल रहा है या फिर बिजली विभाग के भरोसे? क्या इसी तरह अपने लाइसेंस को बनाने के लिए लोग परेशान रहेंगे? इस पूरे मामले पर जिला परिवहन पदाधिकारी ने कुछ भी बोलने से इनकार कर दिया।
क्या इसका कुछ सुविधा नहीं हुआ अभी तक?
समस्या ये आ रही है कि दो बजे से सारे लोग वेट कर रहे हैं लर्निंग लाइसेंस के लिए, बिजली नहीं है। बोलने पर कहा गया कि जनरेटर में तेल नहीं है। जनरेटर वाले को बुलाया गया, पांडे जी को। उन्होंने कहा कि हमको तेल का पैसा तीन महीने से नहीं मिला है, हम अपने घर से कितना चलाएंगे।
अच्छा,
डी टी ओ साहब से मिले, उनसे बोले तो वो बोले कि नहीं नहीं, उनको हम तेल वेल नहीं देंगे, आप लोग उनसे चलवाना तो चलवा लीजिए, नहीं तो बिजली आने के बाद ही काम होगा। बस ये समस्या है।
उसके क्या कर रहे हैं आप लोग अभी?
अब हम लोग क्या करेंगे, अब साहब भी निकल करके चले गए, अब धीरे धीरे ऑफिस भी बंद हो जाएगा।
आवेदन लिखे हैं आप लोग?
आवेदन लिखें डी एम साहब के नाम से, डी एम साहब को इस बात से अवगत कराते हैं। समस्या ये।
मोक्ष भूमि गया जी की धरती पर पितरों की मुक्ति की कामना लेकर आने वाले देश विदेश से लाखों लाख तीर्थयात्रियों के लिए इस बार खास सुविधाएं दी गई हैं। गया के विभिन्न प्रमुख विधियों पर पिंडदान का काम शुरू है। गया के प्रमुख विधियों में प्रेतशिला, रामशिला, देवघाट, अक्षयवट, विष्णुपद सहित चौवन विधियों पर श्रद्धालु पिंडदान तर्पण कर रहे हैं। इस बार पितृपक्ष मेले में देश विदेश से आने वाले तीर्थयात्रियों को गया जी की भूमि बदली बदली लग रही है। फल्गु नदी में जल प्रवाहित के साथ साथ देवघाट से सीताकुंड तक जाने के लिए सुगम रास्ता भी है। इसके अलावा मिथिला पेंटिंग से भी सीतापथ को सजाया गया है। सीतापथ पर पर्याप्त आकर्षक लाइट की व्यवस्था है। इस बार देश विदेश से आए सभी तीर्थयात्रियों को भी गंगा पानी पीने को मिल रहा है, जिससे सभी तीर्थयात्री और भी प्रशंसा करते नजर आ रहे हैं। मधुबनी पुलिस ने लूट और चोरी के वाहनों की खरीद बिक्री करने वाले अपराधियों को गिरफ्तार किया है। पुलिस अधीक्षक सुशील कुमार ने प्रेस को संबोधित करते बताया कि गुप्त सूचना के आधार पर शराब माफिया संजीत कुमार गुप्ता, जो चोरी और लूटे गए वाहनों की खरीद बिक्री का धंधा करता था और फर्जी तरीके से गाड़ी का नंबर प्लेट और कागज तैयार करता है, उसे टीम गठन कर कार्रवाई करते हुए छापेमारी कर गिरफ्तार किया गया। चोरी की गाड़ी के साथ नौ लाख सत्तानवे हजार रुपए भी बरामद हुए।
दिनांक दो दस दो हज़ार तेईस को आ, सूचना मिली थी कि एक संजीत कुमार गुप्ता है जो शराब के केस में वांटेड था, वांटेड है और उसके अलावा जो है अन्य केसेज इसके ऊपर हैं। ये चोरी की गाड़ी को खरीद बिक्री भी करता है और वही चोरी की गाड़ी जो है लेकर के और आ, समिया पेट्रोल पंप के पास एक गैरेज है, वहीं पे बनवाने के लिए आया है। सूचना के आलोक में एक अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी झंझारपुर के नेतृत्व में एक टीम बनाई गई, जिसमें थाना अध्यक्ष भैरव स्थान और सर्किल इंस्पेक्टर झंझारपुर को टीम में रखा गया और रेड की गई। वहाँ पर जो पेट्रोल पंप के पास में गैराज है, वहाँ पे जैसे ही हमारी टीम पहुँची, देख करके एक आदमी भागने लगा, जिसको पीछा करके पुलिस के द्वारा पकड़ा गया, जिसका नाम संजीत।
कंप्लीट सॉल्यूशन इंस्टीट्यूट, यहाँ है smart classroom, one to one doubt clearing session, ask the expert, video solution और भी बहुत कुछ। मतलब हम करेंगे आपको गाइड, बनेंगे आपके mentor. Foundation classes from class six onwards. For your bright future visit Complete Solution Institute.